नमस्कार, मैं हूं आपके साथ रिफत नसीम और आप जुड़ गए हैं rabg live से। sushant singhrajput ने क्या नहीं की थी आत्महत्या? क्या उनका हुआ था मर्डर? जी हां, बॉलीवुड एक्टर sushant singhrajput की मौत को भले ही काफी दिन हो गए हो, लेकिन उनकी मौत की गुत्थी अब तक नहीं सुलझी है। आए दिन इसको लेकर नए-नए खुलासे होते रहते हैं। आपको बता दें कि अब दिवंगत एक्टर के पोस्टमार्टम स्टाफ में शामिल एक शख्स ने दावा कर दिया है कि उन्होंने आत्महत्या नहीं की, बल्कि उनकी हत्या की गई है। इस शख्स का नाम रूप कुमार शाह बताया जा रहा है। दावा किया जा रहा है कि जिस वक्त सुशांत का पोस्टमार्टम चल रहा था, वह अस्पताल के ऑटोप्सी रूम में मौजूद था और पूरी प्रक्रिया में शामिल भी था। दरअसल रिपोर्ट्स के मुताबिक रूप कुमार ने कहा कि उसके शरीर पर कई निशान थे और गले पर भी दो तीन निशान थे, जिसे पोस्टमार्टम रिपोर्ट में दर्ज किया जाना चाहिए था, लेकिन उच्च अधिकारियों ने हमें केवल शरीर की तस्वीरें लेने के लिए कहा। उसने कहा कि इसलिए हमने जो किया वे इनके आदेश पर किया। इतना ही नहीं, पोस्टमार्टम करने वाले शख्स ने यह भी आरोप लगाया कि अधिकारियों को यह सूचित करने के बावजूद कि sushant singhrajput की हत्या हुई थी, उसे नियमों के अनुसार काम करने के लिए कहा गया। रूप कुमार शाह ने कहा कि जब मैंने पहली बार सुशांत के शरीर को देखा तो मैंने तुरंत अपने वरिष्ठों को सूचित किया कि मुझे लगता है कि यह आत्महत्या नहीं बल्कि एक हत्या है। उसने कहा कि मैंने उनसे यहां तक कह दिया कि हमें नियम के मुताबिक काम करना चाहिए। रूप कुमार शाह ने कहा, हालांकि मेरे वरिष्ठों ने मुझे कहा कि जितनी जल्दी हो सके तस्वीरें खींचो और शव पुलिस को दे दो। उसने कहा कि इसलिए हमने पोस्टमार्टम रात में ही किया। गौरतलब है कि 14 जून 2020 की दोपहर पूरा देश उस वक्त शोक में डूब गया था जब अचानक यह खबर सामने आई कि sushant singhrajput का निधन हो गया है। उनकी लाश उनके बांद्रा स्थित अपार्टमेंट से मिली थी। मुंबई पुलिस ने शुरुआती जांच में इसे खुदकुशी का नाम दिया था। हालांकि बाद में सुशांत के पिता के सिंह ने पटना में एफआईआर दर्ज कर आरोप लगाया था कि उनके बेटे की हत्या की गई है और इसके लिए उन्होंने उनकी गर्लफ्रेंड riya chakraborty को दोषी भी ठहराया था।
वैसे ये मामला मुंबई पुलिस से होते हुए ed, एनसीबी और cbi तक पहुंचा। फिलहाल इसे केस की फाइल cbi के पास है और अब तक एजेंसी ने इसे लेकर कोई खुलासा नहीं किया है। वैसे रूप कुमार शाह की बात में कितनी सच्चाई है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। वहीं एक सवाल ये भी उठता है कि रूप कुमार शाह अभी तक इस मुद्दे पर चुप्पी क्यों साधे हुए थे, क्योंकि सुशांत सिंह की मौत को काफी लंबा वक्त गुजर चुका है। क्या उसके ऊपर भी चुप रहने का दबाव था? लेकिन अगर ये सच है तो सवाल वही उठता है कि आखिर वे कौन है जिसने सुशांत की हत्या की है और इसकी वजह क्या हो सकती है। वैसे रूप कुमार शाह ने sushant singhrajput की आत्महत्या को कथित रूप से हत्या कहा है। उससे bihar में हलचल भरा माहौल है और लोगों की ये मांग है कि sushant singhrajput को न्याय मिले। अगर आपको हमारे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। धन्यवाद। सत्य में विजयते।